देरात एक ट्रक चालक को नीन की जपकी लगने से ट्रक अन्यंत्रित होकर दलपतपूर रजेडा नदी में जा गिरा जिसके चलते चालक वा परिचालक गंफीर रूप से घायल हो गए चालक बंटी परिचालक सुभाश पुत्व विजपाल पड़वाई रामपूर की निवासी है वे करवल नगर दिली से ट्रक में गत्ता लात कर रामपूर चार आई थे वोके में पहुंची पुलिस ने दोनों को बड़ी मश्रकत के बाद गाड़ी के अंदर से बाहर निकाला और एमुलन्स वारा मुरादबाद जुला अस्पिताल में भड़ते करा दिया जहां चालक वा परिचालक के हालत गंफीर बनी हुई अच्छा बाद के निकट जनकपूर के गाओं हुसाइन केच में डॉक्ट्रों की बड़ी लापरवाही के कारणे गर्वती महिला की मोत हो गई महिला के पती ने गाओं के ही आशा और हिंदुस्तान ऑस्पिटल के डॉक्टर पर आरोप लगाया है कि आशा गर्वती महिला को जुला अस्पिताल ना ले जाकर हिंदुस्तान अस्पिताल ले गई जहां महिला ने बड़े ओप्रेशन से बच्चे को जनम दे दिया जिसके दुरान महिला की मृत्ति हो गई जिसने ओपरेशन करा ये वो बदल गया राष्ते में से बुलधाना जिले के संग्रामपूर नगरपंचायग में विविद कामों को लेकर भूमी पूजन किया गया जिस पे विधायक संजे कुटे बुलधाना जिले के पालक मंचरी तहसीलदार वा नायब तहसीलदार आदी मोचूद रहे देवरिया जनपत के विकास खंट गोरी बाजार के ग्रामसभा महिला दुधैला में स्वच भारत मिशन ग्रामीन के तहत बनने वाले शुचाले निर्माण में भारी अनियमतता सामने आई है यहां आदी निर्मित करीब सेकड़ो शुचाले का पैसा ग्राम प्रधान सचीव वा ठेकेदारों की इम्बिली भगत से बंतर बाट कर सरकार को लाखों रुपे का चूना लगा दिया गया है उक्त ग्राम सभा के शुचाले का चेक लाभारतियों को न देकर ठेकेदार द्वारा करा आ गया जिसका पैसा बंतर बाट कर शुचाले अधूरा छोड कागस में पूरा दिखा कर फोटो अप्लोड कर दिया गया जबकि जिलादिकारी मोहदे द्वारा दिवरिया को सच भारत मिशन में प्रथम स्थानिय दलाने की कोशिश की जा रही है